लहराएंगे तिरंगा अप सारे आस्मान पर भारत का ही नाम होगा सबकी जुबान पर ले लेंगे उसकी जान या खेलेंगे अपती जान पर कोई जो उठाएगा आँख हिंदुस्तान पर नमशकार भारत ग्यानक्षर की टीम आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती है भारत ग्यानक्षर प्रस्तुत कारगिल युद की एक अनकही दास्ता कारगिल सीरीज में कार्गिल की लड़ाई कई मायनों में आग की जाने वाली है भारत ने यह संदेश भी दिया कि हम कभी जुकेंगे नहीं पाकिस्तान भारत का एक मात्र ऐसा पड़ोसी देश है जिसने तरक्टी की राह से जादा विद्वन्स के रास्ते पर चलना अधिक पसंद किया आज के इस एपिसोड में हम आपको सुनाने वाले हैं ऐसे ही एक शूरवीर की कहानी जिन्होंने बरफीली चोटियों पर दुश्मन के छक्ये छुडाते हुए अपने प्राणों की आहूती देरी और अपने देश का नाम रौशन किया कारगे लड़ाई साथ दिन बाद 26 जुलाई को खतम हुए विश्व के इतिहास में माउंटेन वारफेर का एक सांदार उभाडन पाकिस्तानी सिना की करारी हार का जो चेक पोस्ट छोड़ने के लिए हुए थे मजबूर आपको जानतर हैरानी होगी कि दितिय विश्व युद्ध के बाद कारगे लड़ को ही इतिहास का सबसे भयावा युद्ध माना जाता है क्योंकि इस युद्ध में भारी मात्रा में विश्वोटक, रॉकेट, मिसाई, तोप और मॉर्टार का इस्तमाल किया गया था सेना के अधिकाजियों के अनिसार कारगेल वार में करीब धाईलाग गोले, पांच हजार बंब, वो तीन सो से अधिक मॉर्टार दागी गए थे बताया जाता है कि कारगेल की लड़ाई के सत्रे दिनों तक हर दिन प्रति मिनट एक दफा फाय किया जाता था इसलिए इस युद्ध को दितिय विश युद्ध से तुना किया जाता है ओपरेशन विजय 26-27 जून 1999.5770 पर आक्रमर शुरु हुआ कुछ बहादूर पुर्शों की टास्कोर्स साहत और कर सकने वाले रवये से भरी हुई चोटी पर कबजा करने के लिए भेजी गई थी चून को भारत पाकिस्तान के युद्ध में अमेरिका को हश्ट शेप करना पड़ा अमेरिकी राश्ट्रपती बिल क्लेंटन ने परवेज मुसरर से फोन पर कहा कि अपनी सेना को कारगिल सेक्टर से जल्दी हटा दें अंतरराश्ट्रिय मीडिया मैं भी कारगिल के युद्ध की खबरे सुर्खियों में थी पाकिस्तान को विश उस्थर पर अन्य देशों से सायता मिलना भी बंध हो गया था दोनों देशों के बीच सैनिक शहीद हो चुके थे और भारती मीडिया रोज रोज आ रही शहीदों की कहानी की दास्ता सुना रही थी सभी उस वक्त का इंतजार कर रहे थे कि कब शांती पूर माहल की स्थापना होगी दोनों देशों के बीच अब हम आपको सुनाने जा रहे हैं उस वीर जवान की कहानी जिसने अपनी भारत मा के लिए अपने प्राणों का बलिदान दे दिया आज हम बात करने जा रहे हैं हरिदेव सींग की कारगी लिद में नालंदा की मिट्टी के हरिदेव ने जोश जजबे पतागत का परिचे दिया था 12 जून 1999 को वे शहीद हुए थे उनकी शहादत के सम्मान में बड़ी बड़ी गोशना की गई थी लेकिन सब कागजी साबित हुए बस उनकी यादे ही बची हैं हरिदेव का जन्व एकंग सराय के कुकवर गाउ में 31 मई 1970 को हुआ था 1988 में बिहार रेजीमेंट दानापूर में प्रथम बटालियन में शामिल होनी के बाद हरिदेव ने 1994 में भूटान एवं शोमेलिया युद्ध में दिलेरी का परिचे दिया था इसके लिए उन्हें पुरुषकार भी मिला था हरिदेव को एक पुत्र शुधांशू दो पुत्री मनीशा वनिशा है पिता को याद करवे आज भी रोपटी है एकंगर सराय अस्पताल में तृतियवर कर्मी के रूप में कार्रत हरिदेव की पत्नी मुन्नी देवी कहती है अब तो बस उनकी यादे ही बची है ना प्रति देवी लालू प्रशाद तक काली रक्षा मंत्री जौस फरनांडेंस ने उनकी पार्थिव शरीर पर श्रद्धान जली दी थी तब शहीद के परिजनों को गेस एजनसी देने मुख्य आलय चौराय पर शहीद की प्रतिमा स्थापित कने जैसी कई बड़ी घोशना की गई लेकिन एक दो को छोड़कर सभी घोशना सिर्फ कागजों में सिमट कर रहे गई अब तक कुकुर आदर्श कराम नहीं बना है मुख्य चौराय पर प्रतिमा नहीं लगाई है धन्यवाद आज की एपिसोड में बस इतना ही आगे जानने के लिए जुडिये रहिए भारत ज् एक शर्क के साथ